Hey all right and welcome to all in today's the Hindu news discussion. Now daily के बेसिस पर हम पेज वाइज डिस्कशन करते हैं और UPSC प्रीलिम्स और मेंस के लिए डिटेल में नोट्स के फॉर्म में जो भी चीज़ें होती हैं उसका डिस्कशन करते हैं। आज के न्यूज़पेपर में बहुत कुछ इंटरेस्टिंग जानने को है। कौन-कौन सी चीज़ें जानेंगे? फायर सेफ्टी के बारे में, बांग्लादेश में आग लगी है, पीएम केयर्स फंड क्यों आया है न्यूज़ में, शेख मुजीबुर रहमान जी इनके बारे में पढ़ेंगे, ये क्या थे, फाउंडिंग फादर कहते हैं बांग्लादेश के, रेमडेसिविर है, सेक्शन 144 है, बहुत सारी चीज़ें डिटेल में करेंगे विथ करंट न्यूज़, क्योंकि करंट न्यूज़ को चलते हुए हम पास्ट को डिस्कस करते हैं या उसका स्टैटिक पोर्शन डिस्कस करते हैं। बट विदाउट मूविंग फर्दर आपको टेलीग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है, सर्च बॉक्स में टाइप करना है at the rate P R publication, तो आप इस फ्री ग्रुप से ज्वाइन हो जाएंगे। नाउ pr publication जैसे ही ज्वाइन करेंगे तो बहुत सारे बच्चे पूछते हैं सर डेली के बेसिस पे क्वेश्चन कहाँ से आते हैं। मंडे टू सैटरडे हम क्वेश्चन देते हैं, आज मंडे तो फिर से हम क्वेश्चन देंगे और उसी का एनालिसिस यहाँ पर हम आपको दे देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये एक फ्री ग्रुप है जहाँ पर डेली के बेसिस पर UPSC, क्योंकि देखिए UPSC में प्रीलिम्स मैटर ही नहीं करता। प्रीलिम्स तो सिर्फ देखो आपने प्रीलिम्स के लिए जितनी तैयारी करी अगले बंदे ने भी करी है, और जब आप वो मैटर नहीं करता क्योंकि एक बार आप सिमिलर लाइन में आओगे, जिसने तगड़ी मेहनत की है मेंस में और जिसने कम मेहनत की है मेंस में, उन दोनों को ही मेंस देना है। अब आप सबको पता है फाइनल लिस्ट UPSC की मेंस पेज रहती है। बहुत सारे बच्चे कहते हैं मैं तो इंटरव्यू में फोड़ डालूंगा, इंटरव्यू तो बात की बात आती है, पहले मेंस से तो अपना स्कोर जो है एडवांस करोगे, राइट। चलिए उसके लिए हमारे पास ईयरली प्लान है फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ के, डेली द हिंदू के notes, daily answer writing, NCERT six twelfth note, font guidance, ये सब आपको ईयरली प्लान में मिल जाएगा। NCERT test series, yearly plan और एनसीईआरटी टेस्ट सीरीज प्लान आप एक साथ लेते हैं तो सेवन नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आप इसको अवेल कर सकते हैं, राइट। लेना बहुत सिंपल है, दिए गए नंबर पर google pay फ़ोन पे करेंगे, जो भी पेमेंट करेंगे उसकी स्क्रीनशॉट सेम नंबर पर व्हाट्सएप होगी और हम आपको अपने टेलीग्राम के प्राइवेट ग्रुप से ऐड कर लेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का न्यूज़ डिस्कशन। तो सबसे पहले जनरल न्यूज़ पूरे भारत में चल क्या रहा है, पूरे भारत में चल रहा है कोविड सेकेंड वेव। हमने कहा था 28 अप्रैल से 18 से लेकर 44 जो एज के लोग हैं उनको भी वैक्सीन मिलेगी, but only through private facilities, ये इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखना। और सभी लोगों को जो है वैक्सीनेशन करवाना चाहिए और 28 अप्रैल से सभी लोगों को रजिस्टर करना है। सबसे पहले आपको वैक्सीन लगाने से पहले आपको एक पोर्टल में रजिस्टर करना पड़ेगा, कोविन पोर्टल में। देन उसके बाद ही आप एलिजिबल होगे कि आप प्राइवेट फैसिलिटीज़ में पेमेंट करने के बाद, ठीक है, आप क्या कर सकते हो, वैक्सीन लगा सकते हो, राइट। हालांकि बहुत सारे ऐसे राज्य हैं ये कर सकते हैं कि जो 45 साल से कम उम्र के लोग हैं उनके लिए भी जो है केंद्र सरकार, राज्य सरकार फ्री में वैक्सीन करवा सकती है, बट अभी तो 18 से लेकर 44 तक सेंटर ने ये बोला है कि प्राइवेट फैसिलिटीज़ में आप करोगे, बट उससे पहले आपको कोविन में रजिस्टर करवाना पड़ेगा, ठीक है। हालांकि अपना अपना राज्य, जिसका अपना राज्य हरियाणा है, पंजाब है, केरला है, तमिलनाडु है, अगर उनके कोई अलग प्रोविज़न बनाते हैं तो वो बना सकते हैं, राइट, कि हाँ हम तो फ्री में देंगे, 30 से लेकर 44 वालों को फ्री में वैक्सीन देंगे, ये भी प्रोविज़न अपनी राज्य सरकार बना सकती है as per their available infrastructure, okay.
चलिए नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली ने लॉकडाउन लगा दिया है 3 मई तक और सबसे बड़ी बात है कि एटलीस्ट 45% have died due to the oxygen supply related issue. आपने मैसेज भी देखा होगा और वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल भी हुई थी, जिसमें कि अरविंद केजरीवाल जी जब पीएम मोदी पूरा मीटिंग ले रहे थे, उन्होंने टेलीकास्ट कर लिया था पब्लिक में और वहाँ पर ऑक्सीजन सप्लाई, क्यों उनको क्या कहना था उनका कि दूसरे स्टेट ने ऑक्सीजन के टैंक रोके हुए हैं, राइट। तो अभी उस चीज़ में ये तो चलिए पॉलिटिकल लेवल पे बातें हो गई, बट यहाँ पर सबसे बड़ी बात है कि दिल्ली में ऑक्सीजन प्लांट है ही नहीं ज़्यादा, ठीक है, इवन बहुत कम है, तो दूसरे राज्यों में है, ठीक है। अभी पीएम केयर्स फंड आएगा जिसने एलोकेट किए हैं कि हम इतने ऑक्सीजन प्लांट और ज़्यादा लगाएंगे, राइट। चलिए, जो यूएस, जिस यूएस ने डिसअलाउ कर दिया था, डिसअप्रूव कर दिया था कि रॉ मटेरियल हम नहीं भेजेंगे, जैसे हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन था, एचसीक्यू था, हमने यूएस की जब इतना ज़्यादा वहाँ पर कोविड नाइन्टीन चल रहा था, हमने यूएस की मदद की थी। अब होता क्या है कि पहले तो यूएस ने मना कर दिया था, अब होता क्या है कि हमारे जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं, इनका नाम आपने, ऐसा कोई बच्चा नहीं होगा जिसने नहीं सुना होगा अगर वो UPSC की तैयारी कर रहा है, अजीत डोभाल जी। दोनों देशों के एनएसए ने बात की फ़ोन कॉल पे और तब यूएस ने अलाउ कर दिया कि इंडिया को रॉ मटेरियल देंगे। अब आपको कहिए यार ये रॉ मुद्दा क्या है, कोविड नाइन्टीन है, कोविड नाइन्टीन पर हमारे पास वैक्सीन की ऑलरेडी शॉर्टेज है, तो उसके बनाने वाला जो रॉ मटेरियल है वो यूएसए से हम लेते हैं। यूएसए में एक लॉ है, जैसा हमने हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन में एक कानून बनाया था भारत का कि आप एक एक्स्ट्रा लिमिट से ज़्यादा नहीं बेच सकते हो इसको, ठीक है। वैसे ही रॉ मटेरियल यूएस के भी कानून में लिखा गया था, पर्टिकुलर एक्ट बनाया गया है और उसके तहत पर ये तभी डिसअप्रूव कर रहे थे, बट एनएसए अजीत डोभाल जी ने बात की कॉल पे और यूएस ने अब अलाउ कर दिया है। तो इससे हम कह सकते हैं कि यस, भारत के आगे के रिलेशन अच्छे हैं यूएस के और इन्वायरमेंट में भी हम दोनों मिलकर काम करने वाले हैं। नाउ नेक्स्ट न्यूज़ आती है सेक्शन 144 इन गुरुग्राम। सेक्शन धारा 144 लगा दी गई है गुरुग्राम में और प्रोहिबिट कर दिया गया है कि अगर गैदरिंग 4 लोगों से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। आ, कुछ आ, जो है जिनको जो एक्सक्लूड हैं वो सिंपल सी बात है, वो किस पे अप्लाई नहीं होगा, आर्मी फोर्सेस, पुलिस फोर्सेज में, पब्लिक सर्वेंट में या मेडिकल इंडस्ट्रीज़ में, इंस्टीट्यूशन जो काम कर रहे हैं लोग, एसेंशियल सर्विसेज में, जैसे दूध कोई फैक्ट्री चला रहा है या आंचल दूध चला रहा है तो उनके लिए नहीं अप्लाई होगा। बट गुरुग्राम में सेक्शन 144 अप्लाई हुआ, क्यों? 4 लोगों से आप ज़्यादा लोग इकट्ठे नहीं हो सकते किसी भी जगह कोविड नाइन्टीन को रोकने के लिए। Okay, now what is section 144 of CrPC? आपने बहुत सुना होगा आईपीसी और CrPC, Indian penal code, CrPC. IPC में होता क्या है कि किसी एक पर्टिकुलर चीज़ की, देखो इन दोनों का डिफरेंस बता देता हूँ, बहुत बार कंफ्यूज हो जाते हैं। आईपीसी क्या होता है? आईपीसी बहुत सिंपल है, कि इसमें डिफाइन किया गया है चीज़ों को, यानी कि कोई एक्स पर्सन ने मर्डर किया, मर्डर की डेफिनेशन क्या होगी, किसी एक्स पर्सन ने चोरी की, चोरी की डेफिनेशन क्या होगी। अब क्राइम हो चुका है तो क्राइम की डेफिनेशन आईपीसी में है। क्राइम के बाद इन्वेस्टिगेशन करने को ही सीआरपीसी कहेंगे, मतलब उसको कैसे इन्वेस्टिगेट करना है, पहले जज के पास ले जाना है, पुलिस के पास ले जाना है, एफआईआर रजिस्टर करनी है, ये पूरा जो प्रोसेस होती है ना वो सीआरपीसी में रजिस्टर होती है। तो अकॉर्डिंग टू सेक्शन 144 ऑफ सीआरपीसी ये प्रोहिबिट करता है चार से ज़्यादा लोग इकट्ठा नहीं हो सकते, मोबाइल फ़ोन कंपनीज ब्लॉक कर सकती हैं, इंटरनेट को भी शट डाउन किया जा सकता है। बट अभी वो इंटरनेट शट डाउन करने वाली बात नहीं आई है क्योंकि कोविड नाइन्टीन है, तो यहाँ पर सिर्फ चार लोगों को, अ, इकट्ठा होने से रोका जाएगा। ये डीएम को, जो आप बनने वाले हो हाल में एसडीएम और दूसरे एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट को एम्पावर करता है, अ, कि आप क्या कर सकते हो, पर्टिकुलर अगर कहीं पर डेंजर दिख रहा है तो उसके लिए वो एड्रेस कर सकते हो। Okay, no order passed under section 144 can remain in force for more than two months from the date of order. ये चीज़ याद रखना, कोई भी ऑर्डर सेक्शन धारा 144 जब लगी है वो दो महीने से ज़्यादा, अ, के बाद नहीं टिकता, वो ऑर्डर खारिज हो जाएगा। The state government can extend this but not more than six month. अब राज्य सरकार भी जो ऑर्डर दिए गए हैं ड्यूरिंग द सेक्शन 144 उसको बढ़ा सकती है, बट छः महीने से ज़्यादा नहीं, राज्य सरकार भी छः महीने से ज़्यादा नहीं। डीएम और एसडीएम कुछ ऑर्डर निकाल सकते हैं, वो भी दो महीने तक टिकेंगे। राज्य सरकार चाहती है तो वो छः महीने तक, उसके बाद नहीं। इश्यू क्या है? Aggrieved individual can approach the high court by filing a writ petition if his fundamental right are at stake. This is however is a time taking process. सबसे बड़ा इश्यू सेक्शन 144 में क्या है यार, धारा 144 है, पुलिस वाले किसी को भी पकड़ सकते हैं, हो सकता है कभी कभी यार आप अकेले बंदे हो, लगता है कि चलो आप पे खुन्नस है, आपको पकड़ लिया गया, आप कहोगे यार मेरा फंडामेंटल राइट तो यहाँ पर वायलेट हुआ है, मैं जाऊँगा सुप्रीम कोर्ट के पास, हाई कोर्ट के पास, अपने रिट पिटीशन आर्टिकल 226 के अंदर डाल दूंगा। बट ये थोड़ा सा लंबा प्रोसेस है, इसलिए क्योंकि यार सेक्शन 144 ही लगा है तो थोड़ा सा लंबा प्रोसेस होता है। 2012 में सुप्रीम कोर्ट ने क्रिटिसाइज़ किया सरकार को कि आप वैसे ही आप रामलीला मैदान में जो सोए हुए लोगों पर सेक्शन 144 लगा दिया आपने, तो the court held that such provision can be used only in a grave circumstances for maintenance of public peace, maintain करने के लिए ही लगाओ, ऐसे ही मत लगा दो। तो सबसे बड़ा क्रिटिसिज्म सेक्शन 144 का यही है कि यार आप कभी भी लगा देते हो उसको, ठीक है। नाउ नेक्स्ट न्यूज आती है, three held for black marketing remdesivir. एक ये वाली है कि रेमडेसिविर को ब्लैक मार्केट किया जा रहा था, मतलब जितना दाम है उससे महंगे में बेचा जा रहा था। नेक्स्ट न्यूज रेमडेसिविर पे ही है कि remdesivir shortage affect availability of beds, remdesivir की कमी है। अब ये है रेमडेसिविर क्या है, इसका रिवीजन कर लेते हैं, वैसे तो मैं बहुत बार बता चुका हूँ, आज फिर से रिवीजन कर लेते हैं। नाउ रेमडेसिविर, रेमडेसिविर एक ऐसी दवा है जो 2014 में बनाई गई थी इबोला को ट्रीट करने के लिए, US based biotechnology firm Gilead Sciences ने बनाई थी और अब ये कोविड नाइन्टीन को कम करने में लगी हुई है, इसका यूज़ कर रहे हैं। रेमडेसिविर करती क्या है, बहुत सिंपल है।
रेमडेसिविर सबसे पहले एक बार वायरस हमारी ह्यूमन सेल में एंटर करता है तो वो जेनेटिक मटेरियल रिलीज करता है और उसके बाद बॉडी के जो हमारे हमारे प्रोटीन का यूज़ करके वो अपनी जेनेटिक मटेरियल की कॉपी बनाने लग जाता है। तो सिंपल सी बात है, कॉपी बनाएगा तो उसके पीछे एक एंजाइम काम करता है, उस एंजाइम का नाम है आरडीआरपी एंजाइम। तो रेमडेसिविर इसलिए हेल्प करता है कि वो आरडीआरपी को टारगेट करता है, इसलिए कोविड नाइन्टीन में मदद करती है। नाउ बात करते हैं आज के एडिटोरियल की। तो सबसे पहला एडिटोरियल है लॉकडाउन के बेसिस पे साढ़े तीन लाख केसेज डेली इन्फेक्शन देखने को मिले कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक में। पाँच हज़ार से लोगों की ज़्यादा डेथ हो चुकी है, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर पूरा वर्स्ट हो चुका है। चेन्नई में कंप्लीट लॉकडाउन है संडे से, केरला में भी है, इवन उत्तराखंड में भी संडे को लॉकडाउन था, ठीक है, कोई दुकानें नहीं खुली थी, सब लोग घर पे थे। इन दिल्ली टेस्ट पॉजिटिविटी रेट बढ़ते जा रही है, छत्तीस से चालीस प्रतिशत तक बढ़ते जा रही है। Lockdown themselves can not erase the pandemic. Government को इसमें हेल्प तो मिलेगी लॉकडाउन लेके, पर इस दौरान उनको हेल्प हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर पर काम करना पड़ेगा, स्टेट और अपोजिशन के साथ मिलके काम करना पड़ेगा और अलग-अलग प्लेसेस लॉकडाउन के साथ साथ वैक्सीनेशन प्रोग्राम अच्छे से चलाना होगा। नाउ सेकेंड एडिटोरियल आता है यूएस और इंडिया की क्लाइमेट पैक्ट के बेसिस पर। यूएस और इंडिया का क्लाइमेट और क्लीन एनर्जी एजेंडा 2030 पार्टनरशिप एक तरह से हमारे लिए एक अच्छी होप लेकर आया है। इसमें हमें ये भी देखने को मिलता है कि दोनों ही जो देश हैं फाइनेंशियल और टेक्नोलॉजिकल कोऑपरेशन करेंगे ग्रीन हाउस गैस एमिशन यानी कि सी ओ टू को कम करने के लिए। अभी एक लीडर समिट हुई थी जहां पर जो बिडेन आए थे, वर्ल्ड अटेंशन उन्होंने फोकस किया और उन्होंने बोला हाईएस्ट कार्बन एमिशन कौन करता है, यूएस और चाइना करता है। उसके बाद तीसरे नंबर पर भारत है, उसके बाद तीसरे नंबर पर भारत है। तो अब उसके लिए भारत को तभी तो यूएस ने इतना प्रायोरिटाइज करके दोनों का एक पैक्ट साइन किया। International Energy Agency in fact expected dramatic rise in emission as countries race to shake off the impact of corona virus. 2008 का फाइनेंशियल क्राइसिस जैसे हुआ था, उसके बाद भी चीज़ें हुई थी, अब कोविड नाइन्टीन के बाद भी, क्योंकि सडन से चीज़ें रुक जाएंगी, इंडस्ट्री वर्क सब कम हो जाएगा, तो जैसे ही कम होगा अचानक से फिर सब बढ़ेगा भी, एमिशन और ज़्यादा होगा, लोगों को जो नुकसान हुआ वो उसकी भरपाई करेंगे, वो कहेंगे नहीं सी ओ टू एमिशन अगर तीस टन, मैट्रिक टन का हो रहा है तो वो ज़्यादा करेंगे अब, ठीक है, क्योंकि उनका पुराना उनको इकोनॉमी को रिवाइव करना है। तो एट द एंड हम यही कहेंगे कि यार भारत को हेल्प करने वाला है यूएस इनोवेटिव मटेरियल में, डीकार्बनाइज इंडस्ट्री में, ट्रांसपोर्ट में, building the biggest emitter apart from the power, energy में रिन्यूएबल पावर से 450 गीगावाट की एनर्जी हम प्रोड्यूस करेंगे, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करेंगे। ग्रीन डेवलपमेंट है, फंडिंग हमें देगा यूएस, ग्रीन एम्प्लॉयमेंट बूस्ट होगा, एनवायरनमेंट है, तो ये सब चीज़ें हैं।
उसके साथ साथ British prime minister Boris Johnson ने भी अनाउंस किया कि हम जो है 2035 तक 78% जो कार्बन का इमिशन कम करेंगे नाइनटीन नाइन्टीज़ लेवल का, ठीक है। और लोगों को जो डेवलप डेवलप्ड कंट्रीज़ एंड डेवलपिंग कंट्रीज़ को भी फंडिंग करेंगे। तो दोनों ही साइड से पॉलिटिकल जो एंगल है वो इंगेजमेंट होना चाहिए, क्योंकि पॉलिटिकल एंगल इंगेजमेंट होगा, बिडेन और मिस्टर मोदी इंगेज करेंगे तभी ये सक्सेसफुल रहेगा। ओके, नाउ नेक्स्ट जो न्यूज़ आती है इंडिया और बांग्लादेश से रिलेटेड है। बांग्लादेश और इंडिया सेलिब्रेट करते हैं गोल्डन जुबली बांग्लादेश के इंडिपेंडेंस में, और रिसेंटली बर्थ सेनेटरी 100 साल सवी वर्षगांठ मनाई गई बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान जी की। इनके बारे में अभी मैं लास्ट में आपको पढ़ाऊंगा, बट फाउंडिंग फादर कह सकते हैं आप शेख मुजीबुर रहमान जी को। बट यहाँ पर भारत को भी बहुत ज़्यादा बताया गया है कि भारत की अब तक की फाइनेस्ट फॉरेन पॉलिसी रही है, सबसे बड़ी जीत रही है कि एक बांग्लादेश हमने एक नया देश बनाया, ठीक है, from the ashes of East Pakistan. वो पाकिस्तान में हुआ करता था ईस्ट पाकिस्तान, है ना, वेस्ट पाकिस्तान, फिर इंडिया, फिर यहाँ पर ईस्ट पाकिस्तान। इसको मिलिट्री एक्शन भारत ने सपोर्ट करके बांग्लादेश को एक नया देश नाम दिया, पहले ईस्ट पाकिस्तान हुआ करता था। और अभी तक की हमारी फॉरेन पॉलिसी बहुत ज़बरदस्त रही है। EDITORIAL में प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी को भी बहुत ज़्यादा यहाँ पर उनका रोल बताया गया है कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले उन्होंने किया। आ, ये रियल आर्किटेक्ट थी इस जीत की पूरी, ठीक है। तो यही ऐसे रैंडम फैक्ट दिए गए हैं। पाकिस्तान के डिफीट के बाद सबसे बड़ी अच्छी बात मैं कहूँ तो भारत कब्जा सकता था पूरा बांग्लादेश, क्योंकि भारत अपने में मिला सकता था Bangladesh. But after the Pakistan defeat in East Pakistan, India ने वॉलेंट्रीली अनकंडीशनली, अनकंडीशनल कोई कंडीशन नहीं रखी, वहाँ के जो चुने हुए रिप्रेजेंटेटिव थे उनको देश दे दिया। सबसे बड़ी बात होती है इंडिया, अगर कभी भी बात आती है कि इंडिया कॉलोनाइज वाली आ, जो पॉलिसी रखता है, अगर कहीं फॉरेन ऐसे स्टेटमेंट आते हैं, जनरली चाइना कि पाकिस्तान को हथियाना चाहता है, आ, पाकिस्तान पर अटैक करना चाहता है, बट गलत है। अगर ऐसा ही करते तो 1971 में हम कर चुके होते। हमने अनकंडीशनली कोई बिना कंडीशन रखे चुनी हुई सरकार को वहाँ के लोगों ने जो चुनी थी उनको हैंड ओवर कर दिया, जबकि हम वहाँ पर पूरी तरह कब्जा कर सकते थे, क्योंकि हमारी ही इंडिया की आर्मी, एयरफोर्स और नेवी ने हेल्प की थी। 1971 में India extended all out support to the government in Sri Lanka to defeat the group Janatha Vimukthi Peramuna in the country. उसके बाद बहुत सारी दूसरी चीज़ें भी हुई। मीन टाइम शेख मुजीबुर रहमान जी को अरेस्ट कर लिया गया, टू वेस्ट पाकिस्तान उनको भेज दिया गया, ठीक है।
फिर इस दौरान इंडो सोवियत ट्रीटी भी साइन हुई थी 1971 में, और मैं कहूँगा यहाँ पर अलग अलग कोऑर्डिनेशन ऑफ गोल्स थे, ठीक है। और एक रात डिसाइड किया गया कि 3 दिसंबर को हम इंटरवीन करेंगे ईस्ट पाकिस्तान में। 3 दिन के बाद दिसंबर 6 में India made the formal announcement कि एक हम नया देश बनाने वाले हैं, बांग्लादेश, ठीक है। फिर शेख मुजीबुर रहमान जी आते हैं 1972 में, इंडिया और बांग्लादेश की एक साइन फ्रेंडशिप ट्रीटी पीस वाली साइन भी हो जाती है। तो रैंडम से फैक्ट दिए गए हैं, बट मैं यहाँ पर बताना चाहता हूँ ये क्यों आया। उस समय की हमारी Indian army, Indian air force, Indian navy ने बहुत मिलकर अच्छा काम किया, इंटेलिजेंस ब्यूरो ने काम किया, रॉ ने काम किया, ठीक है। और यहाँ पर हम बांग्लादेश की इरेगुलर जो आर्मी है मुक्ति बाहिनी, ये बांग्लादेश की आर्मी है, उसका भी रोल हम भूल नहीं सकते, उस, उन्होंने भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। At the end currently Bangladesh की एनुअल जीडीपी बहुत अच्छी है। मैं कहूँगा एक सबसे बड़ा एक एग्जाम्पल है बांग्लादेश, इसने फॉरेन जो पावर्स है उसका इन्फ्लुएंस ना होकर अपनी खुद की फॉरेन पॉलिसी बनाई और अभी बांग्लादेश बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है, पाकिस्तान को पीछे छोड़ चुका है, वीमेन एम्पावरमेंट में बहुत अच्छा बांग्लादेश काम कर रहा है, राइट। तो यहाँ पर से पूरा एक तो शेख मुजीबुर रहमान जी के बारे में हमें पढ़ना पड़ेगा। Now Sheikh Mujibur Rahman, quick facts for prelims general studies paper 1। सौवीं वर्षगांठ बनाई गई बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान जी की 17 मार्च 2020 को। ये पहले ही मैं 17 मार्च में ही ये नोट्स करा चुका हूँ, आज ये मैं सिर्फ रिवाइज करवा रहा हूँ। मुजीबुर रहमान जी का जन्म 17 मार्च 1920 को हुआ भारत में, नाउ अभी बांग्लादेश में है। 15 अगस्त 1975 को ढाका में उनकी डेथ भी हो गई। He was a Bengali leader थे और पहले प्राइम मिनिस्टर थे बांग्लादेश के, प्रेसिडेंट भी बने। फॉर्मल पॉलिटिकल करियर उन्नीस सौ उनचास से शुरू हुआ, आवामी लीग का को फाउंडर भी रहे थे। और अभी की जो प्राइम मिनिस्टर हैं शेख हसीना वाजिद, शेख मुजीबुर रहमान जी की पुत्री हैं, बहुत बड़ी बात होती है। ना अब जो नेक्स्ट ओपेड पेज का आर्टिकल मैं आपको बताने वाला हूँ, ये आर्टिकल मैं हल्की हल्की हिंट दे रहा था आप लोगों को कि यार आपको कभी भी कुछ सॉल्यूशन समझ में ना आए ना किसी भी चीज़ के पर्टिकुलर, आपको लग रहा है कि यार आपसे कुछ भी पूछ दिया है सडन सी चीज़ कि यार इस पर एग्जीक्यूटिव अच्छा काम नहीं कर पा रही है, तो आप सॉल्यूशन क्या दोगे? आपको सिंपल सॉल्यूशन देना है कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट को इंटरवीन करना चाहिए, उनको एक कमेटी बनानी चाहिए, एक्सपर्ट कमेटी जो रिकमेंडेशन देगी, और उसके बेसिस पे उच्च अधिकारियों का भी सस्पेंड करवाना चाहिए अगर वो करप्टेड पाए जाते हैं। तो ये तो एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, एक एंगल दे रहा हूँ, आप दूसरे एग्जाम्पल भी दे सकते हैं। और कभी भी मैंने कहा आप UPSC मेंस में क्वेश्चन भूल जाओ, मतलब सॉल्यूशन देना भूल जाओ और आपको समझ ही नहीं आ रहा क्या लिखा है, तो उसमें डायरेक्टली गवर्नेंस के बारे में बात कर रहा हूँ टू द पॉइंट कि सुप्रीम कोर्ट को इंटरवीन करेंगे। वो किसी भी साइंस एंड टेक्नोलॉजी में भी हो सकता है कि रिसर्च पर कम पैसा खर्च कर रहे हैं तो सुप्रीम कोर्ट को इंटरवीन करना चाहिए कि रिसर्च में कम पैसा क्यों खर्च किया जा रहा है। तो ना ओपेड पेज का आर्टिकल डायरेक्टली हमारे जो इनडायरेक्टली मैं पुश कर रहा था आप लोगों को कि हाँ UPSC मेंस में ये लिखो ये लिखो, आज उन्होंने पूरा आर्टिकल दे दिया है। इन्होंने ये बताया है कि लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव अलग अलग चीज़ें हैं, हालांकि जुडिशरी के पास लिमिटेड रोल है। Court can not build better health infrastructure. क्या सुप्रीम कोर्ट बनाएगी क्या हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर? नहीं। क्या डायरेक्टली सप्लाई कर पाएगी कोर्ट? ऐसा नहीं कि यार आप सुप्रीम कोर्ट जाओगे कहोगे यार फोर्टी एट्थ चीफ जस्टिस बने हैं एन वी रमन्ना जी, आप दे दो यार सिलेंडर मुझे अपनी खुशी में, वो नहीं देंगे, सिंपल सी बात है। और ना ही वो बनाएंगे, उनके पास रिसोर्सेज नहीं है। Neither are there functionally bounded to, और ना ही वो लीगली बाउंड हैं इस चीज़ को देने के लिए। कोर्ट के पास एक्सपर्टीज नहीं है, रिसोर्सेज नहीं है, सोशल सामाजिक राइट्स के लिए वो लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव ही कर सकते हैं। कोर्ट क्या कर सकती है फिर? Court at the end question, tough question पूछ सकती है एग्जीक्यूटिव से, इंप्लीमेंट कर सकती है एग्जिस्टिंग लॉ को, रेगुलेशन को अच्छे से इंप्लीमेंट नहीं हुए हैं तो। 1989 में Parmanand Katara versus Union of India Supreme Court ये कहती है कि value of human life said that right to emergency medical treatment लोगों के फंडामेंटल राइट, मौलिक अधिकार का एक पार्ट है कि ह्यूमन लाइफ को अच्छे से ट्रीट करना चाहिए। अभी तो कोविड नाइन्टीन है, लोगों को ऑक्सीजन नहीं मिल रही है, तो मतलब लोगों का फंडामेंटल राइट जो है वायलेट हो रहा है। इस कंडीशन में फेडरल कोर्ट बहुत ज़्यादा रोल निभाती है। हाई कोर्ट दिल्ली, गुजरात, मद्रास की, उन्होंने यही किया कि कोर्ट ने यही चीज़ें सुनवाई। नागपुर बेंच ने, बॉम्बे हाई कोर्ट ने constraint to hold night sitting to consider the issue of oxygen supply के बारे में बात करने के लिए उन्होंने मीटिंग बिठाई। दिल्ली हाई कोर्ट ने सेंटर को बोला कि आप एडुकेट मेजर्स लो, सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन कमी नहीं होनी चाहिए। ठीक है, तो समझ में आ गया। तो कुछ भी चीज़ अगर नहीं आ रही तो वो सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट इंटरवीन कर सकती है उस चीज़ को अच्छे से इंप्लीमेंट करने के लिए। अप्रैल 22 को होता क्या है, सुप्रीम कोर्ट सुओ मोटो स्टार्ट करती है। सुओ मोटो का मतलब खुद से इनिशिएट करना, उसके बाद कोई पिटिशन नहीं गई है, कोई फाइल लेके कोई कंप्लेन लेके नहीं गया है। सुप्रीम कोर्ट ने खुद से इंटरव्यून किया कि एसेंशियल जो चीज़ें हैं, एसेंशियल सप्लाई ड्रग पेंडेमिक जो है, पेंडेमिक के दौरान आपको मिलनी चाहिए। आर्टिकल एक सौ उनचालीस ए कहता है, इसको बाद में ऐड किया गया, जब भी किसी आर्टिकल के पीछे बड़ा ए लग जाता है तो पहले से नहीं बाद में सुधार करके उसको लाया जाता है। सुप्रीम कोर्ट के पास पावर है कि आप हाई कोर्ट से कोई केस अपने पे भी ट्रांसफ़र कर सकते हो, ठीक है, अगर सेम लॉ पे वो क्वेश्चन है तो। इफेक्टिव रेमेडीज़ बना सकते हो, जैसे कभी-कभी एक्टिविस्ट जर्नलिस्ट को अरेस्ट किया गया था ना, तो सुप्रीम कोर्ट ने इंटरवीन किया था। तो एक और चीज़ है प्रीलिम्स के लिए कि सेवन्थ शेड्यूल के अंदर पब्लिक हेल्थ हॉस्पिटल वो स्टेट लिस्ट के अंदर आता है। So there could be related subject coming under the union list और concurrent list. So inter state conflicts भी बहुत ज़्यादा होते हैं। अब इंटर स्टेट कॉन्फ्लिक्ट्स होने का मतलब क्या है, अब जो मैं बता रहा था ना, अरविंद केजरीवाल जी ने बोला कि राज्य सरकार, दूसरे राज्य सरकारें दिल्ली के बॉर्डर पर आने पर रोके हुए हैं बहुत सारे टैंकरों को, आने ही नहीं दे रहे, राइट। ये कॉन्फ्लिक्ट होता है कि दिल्ली में कोई और सरकार है, राज्य में कोई और सरकार है, सेंटर में कोई और सरकार है। तो एट द एंड मैं यही कहूँगा, प्रिंसिपल अपने मेंस में लिखना है, डिसेंट्रलाइजेशन होना चाहिए, सेंट्रिज्म नहीं होना चाहिए। ये प्रिंसिपल रखो। डिसेंट्रलाइज का मतलब पहले जो है स्टेट सेंटर पर काम करो, फिर स्टेट को भी ऑटोनॉमी दो, लोकल गवर्नमेंट को भी ऑटोनॉमी दो। ऐसा नहीं कि सेंट्रिज्म है सिर्फ सेंटर ही पूरी चीज़ें बता रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल है what Israel wants in Syria. मैं बहुत घुमा फिरा के या आपके जो काम का नहीं है उसको नहीं बताऊंगा या स्टोरी बताने में नहीं लगे रहूँगा, ठीक है, कि यहाँ इसराइल में ये था वो था, ऐसा नहीं। इसराइल क्यों चाहता है कि सीरिया में अपना पकड़ बनाना, जैसे अफगानिस्तान में चाहता है भारत अपनी पकड़ बनाना। सिंपल सी बात है, अगर अफगानिस्तान में हम पकड़ बनाएंगे, हम अच्छे रिलेशन होंगे अफगानिस्तान के साथ, हमारी जो टेररिस्ट एक्टिविटीज़ करता है पाकिस्तान वो हम रोक सकते हैं। तो वैसे ही इसराइल के पास भी तीन पूरे कारण हैं। सबसे पहले एक चीज़ बता दूं, जैसे पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा टेररिस्ट ग्रुप है, सिंपल सी बात है, वैसे ही ईरान में भी टेररिस्ट ग्रुप है, हिजबुल्लाह है, दूसरे शिया मिलिशिया है, उसको ख़त्म करना, इसलिए वो कहाँ पर है, सीरिया में है। उसको कौन सप्लाई दे रहा है, ईरान सप्लाई दे रहा है। इसलिए जो इसराइल है इनको ख़त्म करना चाहता है। पहला, stop the militia advancing towards the de facto borders, continuously targeting them, weaken Iran presence in Syria, यही चाहता है अभी इसराइल। फेब में 2018 में Syria shot down an Israeli war plane, ठीक है, तो ये कॉन्फ्लिक्ट चलता रहता है, सिविल वॉर चलता रहता है। तो अभी इसलिए क्वेश्चन तो यही था ना, क्वेश्चन यही था, what Israel wants in Syria, क्या चाहता है सीरिया में Israel. Okay, now next question है no volunteer list under cyber scheme. Union home minister ने अभी ये बोला है कि हम सेंट्रलाइज लिस्ट मेंटेन नहीं कर रहे हैं क्योंकि पुलिस एक स्टेट सब्जेक्ट के अंदर आता है और जो सेवन शेड्यूल के अंदर कॉन्स्टिट्यूशन के, तो मिनिस्ट्री ये कहती है कि साइबर क्राइम ग्रीवेंसेस पोर्टल है cyber crime dot G O V dot in, और वॉलंटियर लाएंगे। वॉलंटियर क्या होगा, आप भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अगर इंटरनेट में कुछ आपको देखने को मिल रहा है अनलॉफुल कंटेंट, किसी की वायरल वीडियो कर दी है, किसी को मारते हुए वायरल वीडियो कर दी है, डोमेस्टिक वायलेंस को प्रमोट किया जा रहा है, तो आप उसको बता सकते हो, ठीक है, इस वेबसाइट में जाके। तो मिनिस्ट्री ने यह बोला कि पुलिस और पब्लिक ऑर्डर स्टेट सब्जेक्ट में सेवन शेड्यूल की, तो वही एक प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी रखेंगे, ठीक है। आ, दूसरा, लॉ इन्फोर्स एजेंसीज को हेल्प करेंगे आप, ठीक है। तो एक यहाँ पर एक स्कीम है cyber Indian cyber crime coordination centre, ये स्कीम लॉन्च की थी यूनियन होम मिनिस्टर ने, अमित शाह ने january 2020 में, ताकि साइबर क्राइम को रोका जाए। तो ये चीज़ याद रखना। तो national cyber crime ecosystem management इसी स्कीम का पार्ट है, ठीक है। उसके लिए प्रोजेक्ट को अप्रूव भी किया था 2018 में, 415 करोड़ रुपए। तो इसमें तो अगर साइबर क्राइम से रिलेटेड कोई भी चीज़ें आती हैं तो आप ये प्रोग्राम डालोगे, Indian cyber coordination I four C, I four C, ये चीज़ लिखो आप अपने मेंस में, ठीक है।
हालांकि आज मैं पूरा जो, आ, आ, जो क्वेश्चन देने वाला हूँ वो ग्राउंड वाटर पे दूंगा, क्योंकि सैटरडे को नहीं संडे को मैंने ग्राउंड वाटर पे बताया था। ओके, पीएम केयर्स ने ये कहा कि पाँच सौ इक्यावन ऑक्सीजन प्लांट हम हॉस्पिटल में देंगे और इसके लिए दो सौ एक करोड़ रुपए भी एलोकेट किए गए हैं और इससे पहले भी किए गए थे। तो पीएम केयर्स फंड आज बहुत दिनों बाद आ रहा है, पिछले कोविड के टाइम पे बनाया था, तो आज थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं इसको। Now PM CARES, PM prime minister citizen assistance and relief emergency situation अट्ठाईस मार्च दो हज़ार बीस को बनाया गया था कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक को ख़त्म करने के लिए। फंड एक पब्लिक चैरिटेबल ट्रस्ट है जिसके प्राइम मिनिस्टर चेयरमैन थे, अभी भी है, दूसरे मेंबर हैं जैसे defence minister, home minister, finance minister. Micro donation, अ, आप लोग कर सकते हैं। Fund will strengthen disaster management को। Contributing to PM CARES fund CSR expenditure के अंदर क्वालिफाई है। सीएसआर क्या होता है? कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, मतलब हर कंपनी की एक रिस्पॉन्सिबिलिटी दी होती है कि आप अपने प्रॉफिट का कुछ हिस्सा सरकार को दोगे, तो सीएसआर क्वालिफाई है। सीएसआर दे रहे हो तो पीएम केयर्स फंड में क्वालिफाई हो आप, ठीक है। कंपनीज एक्ट के अंदर कंपनीज अगर जिसकी मिनिमम नेटवर्थ पाँच सौ करोड़ रुपए और टर्नओवर एक हज़ार करोड़ रुपए है, अ, उसका जो नेट प्रॉफिट होता है पाँच करोड़ का, are required to spend at least two percent of their average profit for previous three years on C S R activities every year. हर साल में पिछले तीन साल का जो प्रॉफिट है आप दो प्रतिशत जो होगे या पाँच करोड़ रुपए आप डोनेट करोगे। अब वो पीएम केयर्स के लिए एलिजिबल था कि आप पाँच करोड़ दे रहे हो तो पीएम केयर्स में फिर देने की ज़रूरत नहीं है। नाउ नेक्स्ट न्यूज़ है eighty two patient killed as fire in Gulf COVID nineteen hospital Baghdad में। कहाँ? बगदाद में अस्सी लोग मारे गए कोविड नाइन्टीन हॉस्पिटल में। ऐसा महाराष्ट्र में भी हुआ, चौबीस लोग मारे गए थे, बगदाद में भी हुआ। तो इससे पूरा खेल क्या समझ में आता है फायर सेफ्टी का। इसको मैं अभी पढ़ाता हूँ फायर सेफ्टी का क्या इशू है, मुद्दा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। ओके, दूसरा जो बिडन ने अर्मेनियन जो पूरा लोगों को मारा था वन पॉइंट फाइव मिलियन लोगों को, दो मिलियन लोगों को, उसको जीनोसाइड बता दिया गया। यूएस प्रेसिडेंट जो बिडन सैटरडे को रिकॉग्नाइज करते हैं कि जो अर्मेनियंस को मारा गया था, जैसे जुएस को मारा गया था ना, हिटलर ने मारा था कि यार इनकी, अ, रेशियल डिस्क्रिमिनेशन करते थे वो, कि इनकी जो रेस है वो प्योर नहीं है, ऐसा बोला जाता था, ठीक है। तो किलिंग ऑफ अर्मेनियंस को मार दिया गया ऑटोमन, अ, टर्क के द्वारा नाइनटीन फिफ्टीन सिक्सटीन में, और इसको act of an act of genocide घोषित कर दिया गया। ये इन्फ्लुएंस करेगा टर्की और अमेरिका के नाटो एलाई को। अ, वन पॉइंट फाइव मिलियन अर्मेनियंस को मार दिया गया था, have been killed in the early stage of first world war within the territories of the Ottoman Empire. twenty nineteen US के कांग्रेस, जो डोनाल्ड ट्रंप है उन्होंने इसको बोला क्या था कि ये जीनोसाइड नहीं है, बट अभी जो बिडेन ने बोला है कि ये जीनोसाइड है। अब इससे क्या होगा, रिलेशन ख़राब होंगे और कुछ नहीं। Article second UN convention on genocide December, genocide की डेफिनेशन देता है United Nation. Genocide has been described as carrying out as act as intended to destroy, to destroy in whole और in part of national, ethnic और रेशियल रिलीजियस ग्रुप को आप मार रहे हो, ठीक है, डिस्ट्रॉय कर रहे हो, तो वो जीनोसाइड है। ये टर्म जो दिया था राफेल लैम्किन ने दिया था जीनोसाइड 1943 में। ये प्रीलिम्स के लिए ये चीज़ याद रखना, ये पॉलिश लॉयर थे, इन्होंने बोला था, इस टर्म को कॉइन किया था। एट्रोसिटीज़ हुई थी आर्मीनियंस के खिलाफ, जैसे नाजीज ने ज्यूज़ को मारा था, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर ब्रेक हुआ और ऑटोमन, ऑटोमन अंपायर ने ये सब चीज़ें किया था। पहले जहाँ दो मिलियन पॉपुलेशन थी, सिर्फ तीन लाख पॉपुलेशन बच चुकी थी, राइट। तो ये पूरा हमने डिस्कस कर लिया। ओके, और क्या चीज़ें हैं? Fifteen people spend forty days cave lose sense of time, वही है कि केव के अंदर बिता रहे हैं, उससे क्या मतलब है, राइट। चलिए यहाँ पर फायर सेफ्टी से रिलेटेड है, बगदाद में आग लगी कोविड नाइन्टीन पेशेंट को ट्रीट करते हुए, तो फायर सेफ्टी का एक फाइनल आंसर पढ़ लेते हैं। Now fire safety UPSC final answer, introduction, national crime record bureau के अकॉर्डिंग एक दिन में अड़तालीस लोग की डेथ हो जाती है, बासठ प्रतिशत महिलाएं हैं। कॉजेज़ क्या है? सेफ्टी नॉर्म्स अच्छे नहीं है, कॉमर्शियल बिल्डिंग को स्टैंडर्ड तरीके से नहीं बना बनाया जाता, बिल्डिंग को बहुत बड़ा बना दिया जाता है जो कि और ज़्यादा प्रोन हो जाती है, ठीक है। इनबिल्ट प्रोटेक्शन नहीं होता, सेफ्टी ऑडिट्स नहीं होते, प्रोटोकॉल फॉलो नहीं किए जाते, अवेयरनेस नहीं है, सेफ्टी अरेंजमेंट नहीं है, फॉल्टी वायरिंग एक एग्जाम्पल है। प्रिवेंटिव क्या मेजर है? गवर्नमेंट को फाइनेंशियल असिस्टेंस देना चाहिए, इलेक्ट्रिकल फिटिंग होनी चाहिए, प्रोटेक्शन होना चाहिए, फायर फाइटिंग वर्कशॉप करवानी चाहिए हर छः महीने में, इंस्पेक्शन भी होना चाहिए, और फायर जो सर्विस है स्टेट सब्जेक्ट के अंदर आता है, ये चीज़ याद रखना। चलिए अब कल के जो देखिए हमने एक नया इवोल्यूशन शुरू किया गया है कि हम एक बहुत बड़ी चीज़ करेंगे कि डाउट क्लियर सेशन हर एक हिंदू एनालिसिस के लास्ट में करेंगे, यानी कि आप कमेंट कीजिए, आपको जो समझ में नहीं आया मैं उसका रिस्पॉन्स करूंगा, ठीक है। एटलीस्ट पाँच मिनट तो हम आपके लिए दे सकते हैं आपके कमेंट का रिप्लाई करने के लिए, क्योंकि आपका सबसे बड़ा होता है डाउट। अगर आप कोचिंग नहीं ले रहे हैं तो यार आपके पास कोई है ही नहीं कि किस पर्सन से आप पूछें, ठीक है। तो उसके लिए देखिए पेड यूज़र्स के लिए तो आप सबको पता है, जो भी पेड यूज़र हैं आप कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। आ, कोई एनसीईआरटी समझ में नहीं आ रही उसकी स्क्रीनशॉट seven five zero five one three four eight nine one इस पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। बाकी जो पेड यूज़र नहीं है वो भी यहाँ पर लिख सकते हैं। यहाँ पर रूपमान कहती हैं सर केरला और तमिलनाडु की एग्जांपल समझ में नहीं आया। रूपमान ये केरला और तमिलनाडु का एग्जांपल है कि पंचायती राज इंस्टीट्यूशन में ये अच्छे सा फाइनेंशियल ऑटोनॉमी देते हैं। ये पंचायती राज इंस्टीट्यूशन से रिलेटेड एडिटोरियल था, तो केरला और तमिलनाडु बहुत अच्छी लोकल सेल्फ गवर्नमेंट को ऑटोनॉमी देते हैं।
क्वेश्चन है MCC, MCC model code of conduct legal क्यों नहीं है? तो ये can you explain it as a answer for interview? Yes, MCC model code of conduct इसलिए अनुज लीगल नहीं है क्योंकि देखिए मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट को अगर लीगली बाइंडिंग कर दिया जाएगा तो सिंपल सी बात है, मान के चलो एक एग्जांपल देता हूं कि ममता बनर्जी, ये लाइव एग्जांपल है यानी कि हुआ हुआ, ममता बनर्जी ने जो लोअर कास्ट के लोग थे उनसे डायरेक्टली बोला गया कि आप वोट मत दो क्योंकि आपके वोट डिवाइड हो जाएंगे। तो आप किसी एक पॉलिटिकल लीडर हो के लोगों को डिस्करेज कर रहे हो कि आप वोट मत दो। अब इसके अगेंस्ट तो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का वायलेशन हुआ। अब अगर ये लीगल बाइंडिंग होता तो ममता बनर्जी के अगेंस्ट केसेस चलते रहते। अब आप सबको बताएं इंडिया का जुडिशियल सिस्टम सत्तावन लाख केसेस हैं, तो अगर इसको भी मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट किया, पॉलिटिकल पार्टी आप लीडर तो इतने ज़्यादा वायलेशन करते हैं तो सोचो मत, ठीक है, पूछो ही मत कितने ज़्यादा वायलेशन करते हैं, तो कितना टाइम टेकिंग प्रोसेस है। इसलिए मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट को लीगल नहीं करार दिया गया है। सर कैन यू, ऋषिका ने पूछा है कि can you explain the Hindu subject and topic wise, मतलब कौन सा टॉपिक सोशल इश्यू से। ओके ठीक है, वैसे अगर ऋषिका आपको पता होगा मैं आपको शो कर देता हूँ। वैसे अगर ऋषिका आप पूरा एनालिसिस देख रही हैं तो आपको देखो हर उसमें देखने को मिलेगा general studies paper one, urbanisation disaster management, तो हम ये ऑलरेडी करते हैं, इस पर हमें बताने की ज़रूरत नहीं है। PM cares fund, UPSC general studies paper two, ये देखिए Sheikh Mujibur Rahman general studies paper one, आप सबको बताया जाता है ये, ठीक है। इसमें ये मैं पढ़ाता भी हूँ, ये UPSC general studies paper two health and medicine, ठीक है, ये आपके क्वेश्चन का आंसर है। उसके बाद नेक्स्ट है हरमृत, हरमीत कौर जी कहती हैं sir tomorrow give mains, yes ground water पर ही आज देने वाले हैं, कल के ही कमेंट बॉक्स में, इसलिए हमने बोला। आज बहुत लेट हो गया, लेट इसलिए हुआ था यार आ, कि आ, कल बताया था आउट ऑफ टाउन थे, ठीक है। Sir according to collegium system in appointment of, Khushi Pandey ji पूछते हैं हाई कोर्ट जजेस the number of senior most जजेस are same as supreme court. Sir according to collegium system in appointment of high court जजेस the number of senior most जजेस are same as supreme court, are same as supreme court. I think आप पता नहीं क्वेश्चन uh, आप क्या पूछना चाहते हैं, मैं जिस बेसिस पे समझ पा रहा हूँ, according to collegium system in appointment of high court जजेस the number of senior most जजेस are same as supreme court. नहीं, ऐसा नहीं होता। कॉलेजियम सिस्टम क्या होता है, एक चीफ जस्टिस होते हैं, चार सुप्रीम कोर्ट के जज होते हैं, यही डिसाइड करते हैं कि वो हाई कोर्ट के जजेस का पूरा वो देते हैं, रिकमेंडेशन देते हैं कि किस जज को अपॉइंट करना चाहिए। कॉलेजियम सिस्टम में पांच लोगों का ग्रुप होता है, उससे ज़्यादा नहीं, ठीक है। Sir bit bit coins and bitcoin different use and importance. Okay देखिए कृति सक्सेना, इसके लिए सक्सेना जी, इसके लिए हम एक अलग से वीडियो बनाएंगे, क्योंकि मैंने बोला था जो प्रीवियस ये प्रीवियस वीडियो होगी उसके बेसिस पर पूछें या कोई एक ऐसा सिंपल सा जो एक दो मिनट में एक्सप्लेन किया जाए, ठीक है।
इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया कैसे बनता है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया और सुप्रीम कोर्ट में से कौन ज़्यादा पावरफुल है? देखिए निपाम्पी, देखिए अपने अपने बेसिस पे दोनों ही पावरफुल है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया अलग काम करता है, सुप्रीम कोर्ट अलग काम करता है, और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है आर्टिकल 324 के अंदर, ठीक है। पावरफुल ऐसा नहीं कह सकते हो कि ये पावरफुल है वो पावरफुल है। हालांकि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने कोई ऐसा काम किया जो गलत है तो उसको सुप्रीम कोर्ट में मुद्दा उठाया जा सकता है, उसका जुडिशियल रिव्यू हो सकता है, ठीक है। Sir please explain the bitcoins, ठीक है। बिटकॉइन देखिए, बिटकॉइंस को एक डिजिटल करेंसी की तरह मान लो, ठीक है, जिसमें कोई सेंट्रलाइज्ड, कोई बैंक वो नहीं करती, ठीक है, कोई बैंक सेंट्रलाइज नहीं होता, ये एक डिसेंट्रलाइज सिस्टम है, यानी कि आप हर एक ट्रांजैक्शन का मुद्दा उठा सकते हो, ठीक है। बिटकॉइन जो है, दूसरा आपने उसके बारे में भी बताया था कि इम्पोर्टेंस क्या है इसका, अभी इसकी एक टेक्नोलॉजी है जो है इलेक्शन में भी यूज़ हो रही है, ठीक है। Sir please explain in situ. In situ का मतलब होता है यार, देखो मैं एक बहुत सिंपल, एक्स सीटू का मतलब होता है आ, कहीं पर मान के चलो एक केमिकल है, वो मैं अपने घर पे ही बना पा रहा हूँ, वो मैं घर पे ही बनाता हूँ, या मैं एक सब्जी है मान के चलो, एक सब्जी है वो मैं घर पे ही बना पा रहा हूँ, मैं जब बाहर जा रहा हूँ तो वो सब्जी मैं भूल जा रहा हूँ उसकी रेसिपी, तो वो एक्सेस सीटू। तो एक्सेस सीटू का मतलब हो गया कोई भी चीज़ में अप्लाई हो सकता है, ठीक है। जनरली ये इन्वायरमेंट नेशनल पार्क में होता है। इन सीटू का मतलब मैं घर पर कोई चीज़ बना पा रहा हूँ पर वही चीज़ एक्सेस सीटू नहीं हो पा रहा, ठीक है। तो इन सीटू का मतलब अपने ही वही लोकल एरिया या अपने ही एरिया में अपने ही घर पे मैं कुछ चीज़ प्रिपेयर कर रहा हूँ, वो इन सीटू होता है। ओके, चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही। आ, जो एंड कोड है वो रखते हैं किनले, वो रखते हैं किनले। बाकी अपना कमेंट, अपने डाउट पूछिए। धन्यवाद।